किसा मैं बाई सुनू मरी बात बालो भाई ये लग तुम्हें भसा देंगे मात किया लाजका दिर्फ़का नहीं करना चाहते है क्यों मुझे इतना बड़ा बदसी पैदा किया वाले सुनू भाई अगर फैदा किया था तु क्यों नहीं मेरे पास दौलत दिया होता अगर दौलत आज मेरे पास होती थे परिवार की यहाला नख सुनू भाई ए बड़े लोग दी चाल है राज हमेली है मा की लास को उठा के चल्दी से हापिस चल भाई नीति लोग तुम्हें फसा के करुन के हवाले कर दिए भाई चलो उठाओ भाई बाई हम कहां पर जा रहे हैं जाल मेरे साथ एक गाउं छोड़की कहां जा रहे हैं बाई जाल मेरे साथ चल तुमके लिए चलना होगा प्राइब आप मेरे माबाप सब कुछ हैं पहले में आपका दम नमरत दम तक नहीं छोड़ सकती हमाई लुए शेटरा भाई बस दूसी बैद कि आज माका ममता मेरे संसे दूर हो गया अर्टू वैं इतनी बली बतसीब है कि एतना भाई अपने हाथों से तुमारी डोली तक नहीं सदा सका लेकिन बहन बही मैं जब दोली में बैठूगी ना तो देखना साधी का जोड़ा पहन कि तुमारे हाथों से डोली में ब भाई आप मुझे कहीं लिवा के चरें ना तो चलिए शर्वाइब अगवार इस दुनिया में कोई साहरा नहीं अब मेरे लिए सिर्फ एक रास्ता है सुनू भाई कि अपनी मेहन को कफर चाचा के हाँ छोड़ करके तभी अपनी मार का बदला माच चुका सकता हुआ जोनु भाई आप कुछ सोच रहें जहां पर आप चलें में चलें के तियार हो चलिया चलिया चल पहर अज़ दोस्तों आज एका स्कीन देखते रहिए और लेकिन माश्यार हम रोग लाइन बहा देखें कैसे निर्गुल लाइन में अरे एक दिन जाना होई होई सभका जोनु पहर आप चल पहर आप में तियार हम लाइन बहा देखते रहड़ा हम राप चल पहर आप चल पहर आप जाना होई ज़िए और रहें सभका आई युवा के जब पाती तात न जई है तनी जाती हाई युवा के जब पात काही है तनी जब पाती है तनी जब पाती तो ऑची जब पाती है क्या बताएं कि सोनू अपनी बाहर को छुड़ाने गया लेकिन कोई सबर नहीं मिली चाचा क्यों बेटा क्यों रहा है आप से हाद जोर कर निमेदन करा हूं चाचा कि आज मैं अपने एक चिगर का टुक्रा आपको देर के जा रहा हूं चाचा चाचा मा का चायार आचाचा वे भी मुसे चिल ली आगे आगे आग सुनिये चाचा चाचा ये चाचा ये जाचा ये शरे लावे ये अझाचा ये उट चाचा ये का ये जाचा येल चौट जी समझ के तुरा खेगा जाचा अब इस दुनिया में मुझे कोई सहरा दिखने वाला नहीं है जाचा लेकिन भाई अपनी बहर सल्ला को आपके कदमें पर सोब के जा रहा हूँ चाचा यह मेरी बहर की परविस और देखवाल आप करेंगे चाचा सुनो भाई मैं असे एक बात जानना चाओंगी भाई क्या आप तुमारी सल्ला बहल इतनी बड़ी बोज हो गई है कि तुम मुझे इस तरह हाईयों में छोड़के जा रहे भाई में यë एक बात मुझे भाई क्या एक जाना शायरे में वहां पर नहीं जा सकती नहीं भाई मैं कि अजया रहा हूं भाई है कि तुम हों मit जाना है क्यों भाई कि अगर तो यह जाएंगी तो माग्यास में भज़कती रहेंगी मैं इसलिए मैं तुमसे हाथ जोन कर दिने में दर करना हूँ भाई तु आज तो आप मा का दूत का कर्शिदा करने जा रहे हैं भाई मैं आपको रोकूंगी नहीं लेकिन हमसे एक वादा आपकी जिए कि भाई जब मैं डोली में बैठोंगी तपनी बहल को अपने हाथों से डोली में दूल बनाके बिठाएगे ना बहल ये तुरा भाई बननसीब है बहल अगर बहल ये तुरा भाई वापस आ गया देवा गया गया है कि तुझे अपने हाथा से डोली में बिठाएगा तक तक नहीं बैठोंगी जब ऑने हाथों से अपके अपने हाथब से नहीं दूली में बिठाओगे हैं चल्च महीं एकता हाथ मैं आपका इंटिजार करूंगी भouse मैंब जा रहा हो लेकर सुन और जा रहा महल जा रहा और जा रहा न गए ज्या निते ना रहे जा रहा मदल द्यार इतना रहे कि अपने भाई का पूच्या लड़ा रखना जाओ बेटा सुनू यह जालते हो कि तुम्हारे फिता हमारे खनिष्ट दोस्त थे मैं मुसल्मान हूँ लेकिन एक इमांदार मुसल्मान हूँ पेटा जाओ कोई तगली पढ़ने नहीं पाएगी बेटी सरला को लेकिन द्यार बेटा भाई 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 कभी आपका दामन नहीं शूटा है पेली बार आपका दामन शूट रहा भाई लेकिन मुझे जब दूरन बनाना न तो दूरन बनाके अपने हासों सटोली में बिठाना आईगी अमकेल भाई जाने वाले उच्चाने वाले जाने वाले उच्चाने वाले किया मेने एठी किया मेने एठी खुद्मिक के हवाले जान्यवाले तेरा अल्ला दिलेगा तेरा मौला दिलेगा तेरा के अल्मिक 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 के अल्म बेटी सरला तुम किसी दाज की चिंता मत करो बेटी चाचा आप जिससे मस्या कहां थे तो हम चिंता कहें करेंगे बेटी जब तुम्हारे पिता में दोस्ते